आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही करारी और बहुत ही खस्ता इस तिल गजक की रेसिपी को। झटपट से आप एक कप तिल से ये ढेर सारी गजक बना के तैयार करेंगे। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है और सर्दियों की तो ये बहुत ही ख़ास है। मैं इसे आपको पास से दिखा रही हूँ, देखें कितनी करारी और बढ़िया बनी है। एक बार आपने इस तरह से तिल गजक बना लिया तो बार-बार इस तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल भी ये मुंह में चिपकेगी नहीं, हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छी बनके तैयार होगी। तो चलिए बिना देर के ये शुरू करते हैं गजक को बनाना। एक पैन ले लेते हैं और यहाँ पे तिल ले लेते हैं एक कप। यहाँ पे दो तरह के तिल आते हैं, तो मैंने देसी वाला तिल का इस्तेमाल किया है, एक सफ़ेद वाला भी आता है, पर इनमें से आपको जो भी तिल मिले आप उससे भी तिल गजक बना सकते हैं। तो यहाँ पे करना क्या है, आपको धीमी आंच में तिल को लगातार चलाते हुए भूनकर तैयार करना है। बढ़िया से तिल को भूनना है, इससे चट-चट सी आवाज़ भी आएगी और तिल जो है ना हल्का फूला सा दिखने लगेगा आपको। और थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज करना है, पूरी तरह इसका कलर चेंज नहीं करना है क्योंकि तिल बहुत हल्का होता है तो ये जल्दी से भूंज के तैयार हो जाता है। इसको भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, सिर्फ तीन से चार मिनट में ये भुन जाएगा। और इसी से आज हमारी तिल गजक बनके तैयार होगी। सिर्फ दो चीज़ों का ही इस्तेमाल करेंगे, गुड़ और तिल का, और बहुत ही खस्ता करारी आपकी गजक घर पर ही बनके तैयार होने वाली है, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप इस गजक को महीनों खा सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है, बहुत ही खस्ता और बढ़िया बनती है। यहाँ पे देखें तिल भी अब हमारा भुंज के तैयार हो गया है और देखें हल्का सा आपको इसका कलर भी चेंज दिख रहा होगा। गैस को बंद करने के बाद भी आप तिल को थोड़ा चला दीजिए ताकि ये नीचे से लगे नहीं। अब हम इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं और एक पैन ले लेते हैं और इसमें डाल दीजिए आप देसी घी एक चम्मच। अगर आप देसी घी नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे रिफाइंड एक चम्मच भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे गरम कर रहे हैं। साथ में हमें क्या करना है, घी के साथ हमें पानी ऐड कर देना है। आधे कप ही पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो इस तरह से मैंने आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब ये दोनों चीज़ें हमने देखें कढ़ाई में डाल दी हैं और अब हम आंच को धीमे पे कर देते हैं और बाकी की चीज़ें भी ऐड कर देते हैं। तो देखें सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे चीनी ली है मैंने और दो चम्मच ये चीनी डाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो गजक है ना हमारी दांत में बिल्कुल लगेगी नहीं, एकदम खस्ता बनेगी। और साथ में हम गुड़ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधे कप गुड़ का इस्तेमाल किया है एक कप तिल में। तो यहाँ पे देखें दोनों चीज़ों को मैंने डाल दिया है और कुछ इस तरह से मैं चला रही हूँ ताकि गुड़ थोड़ा सा घुल जाए।
थोड़ी देर में गुड़ थोड़ा सा घुल जाएगा, तब तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसे पकने देते हैं और दूसरी तैयारी करते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, जो तिल हमने रखा था ठंडा करने के लिए, और यहाँ पे साथ में आप इलायची भी डाल सकते हैं। तो मैंने तीन से चार इलायची डाल दी और तिल जो ठंडा करने रखा था इसे भी डाल दिया। इन दोनों चीज़ों को डाल दिया है। आप चाहो तो इलायची का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब तिल को हमें ज़्यादा महीन नहीं करना है, इसे दरदरा सा पीस के तैयार करना है। जब ये दरदरा सा इस तरह से हो जाएगा, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, एकदम महीन पाउडर नहीं बनाया मैंने, इस तरह से हल्का दरदरा सा रखा है। और बस इसी तरह से हम इसे रखेंगे। और यहाँ पे देखें गुड़ अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। देखें इसमें बबल्स दिख रहे होंगे, लेकिन हम इसे चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से पक चुका है कि नहीं। करना कुछ नहीं है, बस एक कटोरी में आपको पानी लेना है और पानी में इस गुड़ को थोड़ा सा डाल देना है। जब गुड़ पक के तैयार हो जाता है तो बहुत ही हल्का फूला फूला सा दिखने लगता है। तो देखें इस तरह से डालेंगे तो ये देखें तुरंत जाके ये नीचे पानी में बैठ गया। ये बैठे ना अच्छे से तैरे तो समझो हमारा गुड़ बहुत ही अच्छे से पक गया है। अब इस चाशनी, इस गुड़ को हम दोबारा से चेक करेंगे क्योंकि अभी ये गुड़ अच्छे से पका नहीं है। तो देखें एक मिनट बाद मैंने फिर से इसे पकाया है और ये काफ़ी लाल और क्रिस्पी सा दिखने लगा है। और अब हम इसमें एक चुटकी मीठा खाने वाला सोडा डाल रहे हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, पर इसको खस्तापन लाने के लिए मैंने इसे ऐड किया है। अब ये देखें मैंने गुड़ को फिर से पानी में डाला और ये देखें बिल्कुल ऊपर आए। इस तरह से भी चेक कर सकते हैं या फिर हाथों से इस मतलब चेक कर सकते हैं। इस तरह से तोड़ेंगे तो ईज़िली ये टूटेगा। ये देखें ये दांत में नहीं चिपकेगा, इस तरह से जब टूटेगा ये गुड़। तो बस इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अब करना कुछ नहीं है, जो तिल हमने पीस के रखा है अब हम इसे डाल देंगे। गैस को यहाँ पे बंद कर दीजिए और बंद गैस में इसे मिला लीजिए और अच्छे से अब इसे मिक्स कर देंगे। आप देखेंगे इसी दो चीज़ से एकदम करारी खस्ता आपकी gajak घर पर बनके तैयार हो जाएगी। बहुत कम समय में इसे आप बना के तैयार करोगे, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। आपने एक बार इस तरह से बनाया ना तो बार-बार बनाएंगे, क्योंकि ये एक कप तिल से ज़्यादा तो बनती नहीं है, बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाने वाली है। तो बस इस तरह से अब ये कंबाइंड सी होने लगी है। जैसे मैंने बताया, मैंने बंद गैस में इसे मिला लिया है। अब इसे ज़्यादा नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे देखें मैंने इसे तेल या बटर पेपर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने बटर पेपर का इस्तेमाल नहीं किया है, इस तरह से पीढ़ा का इस्तेमाल किया है। और अब हम इसमें इसको डाल देंगे और इस तरह से डालने के बाद आपको लेना है कोई भारी चीज़, आप बेलन वगैरह भी ले सकते हैं। मैंने ये इस तरह से ये ले लिया है और इसी से इसे कूट के तैयार किया है। इस तरह से आपको कई बार करना है, इसे पलटते जाना है ताकि इसमें लेयर बने और इस तरह से कूटते जाना है। अच्छे से कूटते जाएंगे और इस तरह से पलटते जाएंगे। ऐसा ऐसा अब आप कई बार करिएगा जब तक कि अच्छे से सेट होने के लिए तैयार ना हो जाए। आप देखें ये मैंने इस तरह से इसे कर लिया है, हाथों से भी एक सा कर दिया है। कुछ इस तरह से ये बन के तैयार हो गई है और थिकनेस भी मैंने इतनी ही रखी है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखना है इसे। तो बस इस तरह से आप मतलब मोड़ते जाइए और इसे पतला सा बना के तैयार कर लीजिए। अब जब ये इस तरह से हो जाएगी तो हम इसे गरम-गरम में ही कट लगा देंगे कुछ इस तरह से। ये देखें अभी गरम है और मैंने इस तरह से इसमें कट लगा दिए हैं। अब थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो मैं इसे आपको निकाल के दिखा दूंगी कि कितनी बढ़िया हमारी gajak बन के तैयार हुई है। पिस्ता लगाना चाहें तो पिस्ता लगा सकते हैं, बादाम भी लगा सकते हैं। और जब ये निकल के आएगी तो देखें बहुत ही शानदार और बढ़िया आपकी करारी gajak बन के तैयार हो गई है। मैं इसे पास से दिखा रही हूँ, एकदम खस्ता और बढ़िया बनी है। तो देखिए तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि कितनी ज़्यादा करारी और बढ़िया बनी है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी तिल गुड़ की।